नमस्कार दोस्तों, wealthsky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि आज की जो गैप अप ओपनिंग हुई थी ये कितनी सस्टेनेबल है, इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं option chain डाटा पे, देखते हैं और समझ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों के लिए एक अनाउंसमेंट है कि जो इंडेक्स का कोर्स हमारा चलता था, जिसमें कि जो लास्ट कोविड नाइन्टीन का ऑफर था जो कि फर्स्ट जुलाई को ख़त्म हो गया था, उसके बाद भी काफ़ी लोग उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाए और वो बार-बार कॉल करते थे, व्हाट्सएप करते थे कि नया ऑफ़र कब आएगा। जैसा कि ज़्यादातर लोगों को पता है कि हमारा जो पर्टिकुलर Index Course में जो सपोर्ट है वो Lifetime free होता है। तो जो भी लोग कोर्स को बाय करते हैं और उसको लर्न करते हैं तो उनको सपोर्ट की रिक्वायरमेंट होती है। तो पिछले ऑलमोस्ट अगर देखा जाए एक जुलाई से लेके चौदह अगस्त हो गई है, ये एक ऐसा वीक आया है जिसमें कि हमारे पास सपोर्ट के रिगार्डिंग काफ़ी कम कॉल्स आए हैं। नहीं तो हर दिन करीब चालीस से पैंतालीस कॉल्स आते थे जिनको सपोर्ट की रिक्वायरमेंट होती थी। तो इसीलिए हम नया ऑफ़र नहीं निकाल पा रहे थे। ज़्यादातर लोगों को मैंने बता दिया था कि नया ऑफ़र इसीलिए नहीं आ पा रहा है क्योंकि अभी सपोर्ट की क्वेरीज बहुत ज़्यादा हैं और उनको हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। अगर हम नए और ले लेंगे पार्टिसिपेंट तो फिर क्या होगा, थोड़ा सा और दिक्कत बढ़ सकती है। और दूसरी चीज़ है, कंटिन्यूसली बोलने से क्या होता है कि जो मेरे गले की प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसीलिए हमने इस ऑफ़र को अनाउंस कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास जो सपोर्ट की क्वेरीज हैं वो थोड़ी सी कम हो गई हैं। जो पुराने जिन्होंने कोर्स लिए थे, जिनको सीखना था वो सीख चुके और जिनको स्पेकुलेशन करना था वो अभी भी स्पेकुलेशन ही कर रहे हैं, उनको सीखने से कोई मतलब नहीं है। लेकिन फिर भी हम ये अनाउंस करते हैं उन लोगों के लिए जो सीखना चाहते हैं, मार्केट में अंडरस्टैंड करना चाहते हैं कि मार्केट में किस तरीके से बिजनेस को रन किया जाता है। ये नहीं कि ओवर द नाइट ही एक बहुत ही सक्सेसफुल ट्रेडर बनना है और बहुत ज़्यादा लाखों रुपए करोड़ों रुपए का प्रॉफिट कमाना है। इट्स अ बेसिक स्टेप्स, एक स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को चल आगे बढ़ते हैं, उसका बेनिफिट आपको डेफिनेटली इस कोर्स के थ्रू मिलेगा। तो सेम ऑफर है यहाँ पे, जो जैसा कि कोविड नाइन्टीन में 50% ऑफ था, सेम यहाँ पे Independence Day Offer है जो कि आपका आज से स्टार्ट होगा और 21 अगस्त तक चलेगा, जिसमें कि आप Index Course बाय कर सकते हैं 50% ऑफ में। कोर्स के बारे में आपको डिटेल्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर इसके बाद भी अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप कॉल करके पूछ सकते हैं फर्दर डिटेल्स। ये एक वीडियो कोर्स है, इसमें मैं आपको कुछ वीडियोस शेयर करूंगा, वो वीडियोस आपको देखने और उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको चीज़ें समझ में आती है वेल एंड गुड, नहीं समझ में आती है तो आप मेरे को मेरे ही नंबर पर कॉल करके अपनी जो भी क्वेरीज है उसको पूछ सकते हैं। उन क्वेरीज को मैं आपको रिजॉल्व करूंगा और मार्केट के बारे में समझाऊंगा कि मार्केट कैसे बिहेव करता है। तो इस तरीके से ये जर्नी स्टार्ट हो जाती है। महीने दो महीने में आप चीज़ों को समझने लगते हैं और मार्केट में काम करने लायक बन जाते हैं, खासकर इंडेक्स में। ये course particular Nifty and bank Nifty के लिए, इसको स्टॉक्स में अप्लाई मत करिएगा, सिर्फ Nifty और Bank Nifty में काम कर सकते हैं आप इसके बिहाफ पे। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड है, डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स अवेलेबल है, आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले आज की क्लोजिंग आप देख सकते हो 11,371 पे Nifty बंद हुआ है, 59 पॉइंट चढ़ के यहाँ पे बंद हुआ है। और आज एक गैप अप ओपनिंग का संकेत इसलिए थे क्योंकि कल डाउ जोन्स अपने डे लो से रिकवर करके डे हाई पे बंद हुआ था, नैस्डैक ने लाइफ टाइम हाई बनाया, तो हमारे मार्केट में भी रिकवरी आई, तो एस Nifty ऊपर दिखा रहा था और हम गैप अप खुले। सुबह डाउ फ्यूचर सौ पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा था तो कोई प्रॉफिट बुकिंग नहीं आई, लेकिन अभी जो करेंटली सिचुएशन है वो डाउ फ्यूचर की है कि 100 पॉइंट नीचे कामकाज कर रहा है। इवन अभी 200 पॉइंट तक नीचे हो गया था ये, बट अभी ये यहाँ पे रिकवरी आ गई है थोड़ी सी, तो थोड़ा सा माहौल दोबारा से चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन ऊपर के लेवल पे अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं डाउ जोन्स में प्रॉफिट बुकिंग चल रही है, ये चीज़ इंडिकेट हो रहा है। तो हो सकता है यहाँ पे और थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर बन जाए। अब ये सेलिंग प्रेशर कब बनेगा ये पता नहीं फिलहाल, लेकिन कंडीशन ऐसी दिख रही है क्योंकि आप देख रहे हो यहाँ पे अगर मैं डे चार्ट लगाऊँ तो ये आप देखो, ये डे चार्ट है, आप देख रहे हो कंटिन्यूसली ये रिकवरी आई, फिर ये आज ऊपर से ये सेलिंग दिखा रहा है, तो ये इस लेवल को रिस्पेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। इसके नीचे क्लोजिंग कल नहीं दी थी, अगर आज ये जाता है और क्लोजिंग देता है तो कहीं ना कहीं ये फिर और रिट्रेस हो सकता है 27,000 के लेवल तक। तो हमारे लिए सेंटीमेंट जो है वो थोड़ा सा ऊपर के लेवल पे कॉशियस वाला है, तो ये चीज़ को ध्यान रखिए। अब समझते हैं option chain डाटा पे क्या चेंजेस हुए हैं। 11,400 के पास हमने काफ़ी देर तक कामकाज किया था, लेकिन उसको होल्ड नहीं कर पाए, उसके ऊपर क्लोज नहीं दे पाए। 11,400 की कॉल राइटिंग में आप देख सकते हो कितना 26,13,000 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको 11,500 पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, कितना 37 लाख का। वहीं अगर हम बात करें 11,400 की पुट की, तो यहाँ पे आप देख रहे हो करीब 17,36,000 का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। सुबह ये ओपन इंटरेस्ट ऐड हुआ है, इस चीज़ का समझ लीजिए अभी फ्रेश ओपन इंटरेस्ट है जो आज के दिन में ऐड हुआ था। अब मंडे को अगर हम गैप डाउन खोलते हैं तो यहाँ पे कहीं ना कहीं तेज़ी करने वालों की हिम्मत थोड़ी सी टूटेगी, क्योंकि ऊपर के लेवल पे वो बार बार ट्रैप हो रहे हैं। कल भी ट्रैप हो गए थे, अगर आज तेज़ी करके गए तो कहीं मंडे को दोबारा से ट्रैप ना हो जाए, तो लोगों की हिम्मत खराब होती है। तो हिम्मत जब टूटती है तो ऊपर से पोजीशन अनवाइंडिंग का प्रेशर भी मार्केट पे आ सकता है। इस चीज़ के लिए आप पहले से प्रिपेयर रहिएगा। चार्ट की बात करें तो यहाँ पे देखो 15 मिनट का चार्ट है, एग्जैक्टली चार्ट है जैसा मैंने आपको कल बताया था, सेम चार्ट है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। मार्केट क्या कर रहा है, अपने कुछ लेवल्स को सपोर्ट और रेजिस्टेंस देने की कोशिश कर रहा है।
नीचे वाले चैनल पे आया तो इसने कहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, एग्जैक्टली 11,360 पे। आज के दिन पे ऑलमोस्ट इसने इसी लेवल को रिस्पेक्ट किया है। ऊपर रेजिस्टेंस लिया है कहाँ पे, 11,416 पे, बिकॉज ऑफ वहाँ पे काफ़ी अच्छी कॉल राइटिंग हो रही है, तो कहीं ना कहीं ऊपर टिकने में दिक्कत आ रही है, ये क्लियरली Nifty में दिख रहा है। तो यहाँ पे Nifty के लिए जो पोजीशन है, स्टिल मैं नेगेटिव हूँ और मैं नेगेटिव पोजीशन में ही बैठा हूँ। इसमें जो करेंटली मेरी पोजीशन है मैं आपको बता देता हूँ। मैंने फ़िलहाल मैं आपको लॉगिन करके तो नहीं दिखा पाऊँगा, हो सकता है नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखा दूँ, लेकिन अभी जो करेंटली जो पोजीशन है मेरी, उसमें मैंने 11,000 की सितंबर की 11,000 की सितंबर लास्ट एक्सपायरी की मैंने पुट खरीद रखी है, जो कि मैंने एक सौ पंद्रह रुपये पे बाय करी है। ठीक है, 115 पॉइंट पे बाय किया हुआ है। मेरे पास 3 लॉट उसके पड़े हैं, क्योंकि मुझे एक्सपेक्टेशन है कि यहाँ से मार्केट में एक 300 पॉइंट का फॉल आना चाहिए अगले 5 6 7 दिन के अंदर। ठीक है, इसीलिए मैंने वो पोजीशन क्रिएट करी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है कि इस पर्टिकुलर सीरीज़ की जो एक्सपायर 27 तारीख को होगी, उसकी मैंने 11,500 की कॉल और 11,600 की कॉल सेल कर रखी है, क्योंकि मेरे को एक्सपेक्टेशंस नहीं है कि 11,500 के ऊपर जाके मार्केट एक्सपायर होगा। अगर होता है तो उस कंडीशन में हम देख लेंगे। मेरे को ठीक ठाक सा डिसेंट सा अच्छा प्रीमियम मिल रहा था, तो मैंने इसको सेल करके ऊपर से मंदी क्रिएट कर रखी है अपनी। फिलहाल ये कंडीशन है। Bank Nifty में जो अगर कंडीशन देखें तो Bank Nifty आप देख सकते हो आज के दिन में इसने क्या चीज़ अच्छी करी है कि आज के दिन में इसने बाईस तीन सौ के ऊपर क्लोजिंग दी है। सेम चीज़ Bank Nifty के लिए एप्लीकेबल होती है। अगर मंडे को ये गैप डाउन हो जाता है, अगर डाउ आज गिर के बंद होता है और मंडे को गैप डाउन होता है, तो यहाँ पे जो Bank Nifty में तेज़ी करने वाले लोग हैं इनका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा घटेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं Bank Nifty में जो मोमेंटम है वो स्ट्रॉन्ग है और Bank Nifty अपर लेवल पे होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। इसने आज बाईस तीन सौ पे होल्ड किया है, तो इसके लिए जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो आपका बाईस चार सौ है। बाईस पाँच सौ को निकालेगा तो एक तेज़ी हो सकती है, लेकिन बाईस पाँच सौ को लगता नहीं है फिलहाल इस सीरीज़ में ये निकाल पाएगा, क्योंकि बाईस पाँच सौ पे आप देख सकते हो यहाँ पे देखो बाईस पाँच सौ पे क्या हो रहा है, करीब eight lakh thirty eight thousand का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, जितना आप बाईस हज़ार के पुट पे भी नहीं देख रहे हो, समझ रहे हो। यानी अगर 22,400 के ऊपर देखा जाए तो इवन 22,300 के ऊपर देखा जाए तो बाईस तीन सौ पे ज़बरदस्त कॉल राइटिंग, बाईस चार सौ पे ज़बरदस्त कॉल राइटिंग, बाईस पाँच सौ पे तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त कॉल राइटिंग, काफ़ी ज़बरदस्त कॉल राइटिंग हो रही है बाईस चार सौ के ऊपर। तो बाईस चार सौ के ऊपर, बाईस पाँच सौ के ऊपर टिकना Bank Nifty के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल की बात रहेगी। और ऐसे माहौल में जहाँ पे कि डाउ बार बार ऊपर से गिर रहा है तो थोड़ा सा डर बैठेगा यहाँ पे। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि कभी भी इसमें Bank Nifty में 300-400 पॉइंट का क्रैक आ सकता है। ठीक है, वो कब आएगा ये मुझे भी नहीं पता। ज़्यादातर लोग पूछते हैं कब आएगा तो मैं पोजीशन बना लूँ, वो मुझे नहीं पता। इसमें Bank Nifty में जो सेफ हैंड है वो ये है कि बाईस सात सौ, आठ सौ, नौ सौ और तेईस हज़ार, ये कॉल्स आप सेल कर सकते हो अगर आपको मंदी करनी है तो। बाईस सात सौ, आठ सौ, नौ सौ और तेईस हज़ार की ये चीज़ है।
अगर देखा जाए तो डाउ फ्यूचर में जो करेंटली है वो 92 पॉइंट का यहाँ पे गिरावट दिखाई रहा है। डाटा मैंने आपको बता दिया है, Bank Nifty के लेवल बता दिए हैं आपको। सेम अगर इस चैनल में आता है तो आपके लिए जो सपोर्ट है वो 21,930 का होगा। 21,930 वाले चैनल में आता है तो 21,500 फर्दर टारगेट होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता देता हूँ कि Index Course का जो ऑफर चल रहा है, आज लास्ट डेट है उसकी, फ़िलहाल एक्सटेंड करने का कोई प्लान नहीं है। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो प्लीज़ आज वो कोर्स बाय कर सकते हैं और ध्यान रखिए अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप उसको ले सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।